नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Searchadda24 में। दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं 2019 के अंदर रेलवे की वैकेंसी आई थी ग्रुप डी की, उसी वैकेंसी के ऊपर हम बात करने वाले हैं, जहां पर आप सभी ने देखा होगा कि 20% जो सीटें थी वो रिजर्व थी अप्रेंटिस स्टूडेंट्स के लिए। अभी आपने देखा होगा इस 20% के लिए एक मॉडिफिकेशन लिंक की डिमांड की जा रही है। क्या मॉडिफिकेशन लिंक जारी होना चाहिए ग्रुप डी के अंदर, और ये कैसे जारी हो सकता है, पॉसिबल है जारी होना? हम सारी चीज़ों पर बात करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा और आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा इस वीडियो को जितना हो सके दोस्तों आप ज़रूर शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। काफ़ी लोगों का ये वीडियो भविष्य भी बना सकता है, इसलिए मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा इस वीडियो को जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। जितने भी आपके अप्रेंटिस ग्रुप हैं उन ग्रुपों के अंदर इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। इस वीडियो में हम फुल डिटेल में बात करने वाले हैं कि ग्रुप डी के अंदर मॉडिफिकेशन लिंक आना चाहिए, ठीक है, और कैसे आएगा, सारी चीज़ों पर हम बात करने वाले हैं। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले दोस्तों मैं धन्यवाद बोलूँगा विनोद कुमार जी को, जिनका यूट्यूब चैनल है वाईफाई गूगल ज्ञान, जिन्होंने मॉडिफिकेशन लिंक को लेकर आप सभी का अभियान स्टार्ट किया है। जो भी डॉक्यूमेंट्स मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं, ये सारे डॉक्यूमेंट मुझे विनोद जी ने ही प्रोवाइड किए हैं। विनोद जी को मैं दिल से धन्यवाद बोलता हूं, क्योंकि इस अभियान से काफ़ी रेलवे स्टूडेंट्स को बेनिफिट्स होगा और हेल्प मिलेगी। अब आते हैं दोस्तों अपने मेन टॉपिक पे, मॉडिफिकेशन लिंक क्यों आना चाहिए और कैसे आएगा, सारी चीज़ों पे बात करने वाले हैं, वीडियो के साथ बने रहिएगा। सबसे पहले मॉडिफिकेशन लिंक क्यों आना चाहिए, तो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हो कि ये जो वैकेंसी थी 19 में आई थी, उस टाइम पे अप्रेंटिस स्टूडेंट जो थे 111 बैच के, ठीक है, 110 बैच के और 112 बैच के, इन सभी का रनिंग में चल रहा था, ठीक है। अप्रेंटिस कंप्लीट नहीं हुई थी, बीच में ही वैकेंसी आ गई थी, तो ये फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाए, ठीक है। वहाँ पर जब फॉर्म अप्लाई कर रहे थे ग्रुप डी का, तो वहाँ पर येस और नो का ऑप्शन था, या तो आप ये अपने अप्रेंटिस कंप्लीट कर लिए तो येस पे क्लिक कीजिए, अगर आप अप्रेंटिस नहीं किए तो नो पे क्लिक करना था। ये सिंपल सा फंडा था उस टाइम पे फॉर्म भराते समय। बट ये जो बच्चे थे 111 बैच, 110 बैच और 112 बैच के जो बच्चे थे, ये इनका अप्रेंटिस ट्रेनिंग चल रहा था उस टाइम पे, और कुछ बच्चों का ट्रेनिंग पूरा हो गया था, जैसे कि 109 बैच के, तो उनका एग्ज़ाम नहीं हुआ था। क्योंकि पहले क्या होता था, जब अप्रेंटिस एग्ज़ाम होती थी वो साल भर के बाद होती थी, कभी छः महीने के बाद होती थी, तो उसमें बहुत लंबा प्रोसेस होता था। तो उस टाइम पे जब ये वैकेंसी आई थी उस टाइम पे कई बच्चों के पास सर्टिफिकेट था ही नहीं, तो ये कैसे फॉर्म अप्लाई करते। बट दोस्तों ये जो वैकेंसी थी 2019 में आई थी और अब तक लगभग 3 साल से ऊपर हो चुका है इस वैकेंसी को, और इस 3 साल के अंदर लगभग काफ़ी लोगों ने अप्रेंटिस अपना कंप्लीट कर लिया है, उनके पास सर्टिफिकेट भी आ गया है, ठीक है। और जैसा कि आप सभी जानते हो कि 2019 के वैकेंसी में 20% सीट रिजर्व में दिया गया था, और उस टाइम पे क्या बोला गया था कि जो बच्चे पास हैं वो अपना येस लिखिए वैकेंसी के अंदर, या तो फिर नो लिखिए, ठीक है। इस 20% के अंदर railway act apprentice आते हैं, जो रेलवे से अप्रेंटिस करते हैं। अब स्टूडेंट्स की क्या डिमांड है कि जो इस 20% में जो कोटा दिया गया है, 2019 में जो वैकेंसी आई थी, इसके अंदर मॉडिफिकेशन लिंक दिया जाए। मेरे हिसाब से 100% दिया जाए। अब क्यों दिया जाए इसके ऊपर हम बात करते हैं, ठीक है। दोस्तों 2018 में भी रेलवे ग्रुप डी की वैकेंसी आई थी। उसके बाद 2019 में वैकेंसी आई। ये वैकेंसी जो है आपकी मार्च में आई थी वैकेंसी और अप्रैल तक ये फॉर्म भरवाए गए थे। इसके बीच में कोई भी ए I T T का एग्ज़ाम नहीं हुआ था। अब आप सोच सकते हैं जो बच्चे 18 में जो फॉर्म फिल किए होंगे वो दोबारा से 2019 में फॉर्म फिल किए हैं, ठीक है। जो बच्चे ए I T T पास किए थे रेलवे से, उन्होंने दोबारा से फॉर्म भरा 19 के अंदर। 18 के अंदर जो पास होते तो हो गए थे, जो फेल हुए थे वापस से 2019 में उनको मौका मिला, ठीक है। और इसके बीच में कोई ए I T T exam नहीं हुआ। उसके बाद 19 के बाद जो ए I T T exam हुआ वो हुआ आपका कब, आप सभी जानते हो 2020 के अंदर, ठीक है। कोरोना जब चल रहा था उसके टाइम पे आपका एग्ज़ाम हुआ है ए I T T का। उसके बाद उससे पहले कोई भी एग्ज़ाम नहीं हुआ, जिसे हम 110 बैच बोलते हैं। तो अब तक 110, 111, 112 तक के बैच के बच्चे पास आउट हो चुके हैं और तीन साल हो चुके हैं अब, और इसके अंदर कोई भी रेलवे की दोबारा से वैकेंसी नहीं आई है ग्रुप डी के अंदर। तो जो बच्चे रेलवे से पास कर चुके हैं अप्रेंटिस, अब वो जाए तो जाए कहाँ, उनके पास अब कोई मौका नहीं है। यही आखिरी मौका है 2019 की जो वैकेंसी है इसी के अंदर ही मौका है कि अगर मॉडिफिकेशन लिंक आ जाता है तो ये बच्चे इसके अंदर अप्लाई कर देंगे। इन बच्चों की क्या गलती है, अब जो वैकेंसी आएगी कि नहीं आएगी ये किसी को नहीं पता है, कब आएगी कोई जानकारी नहीं है इसके रिगार्डिंग। ऑलरेडी जो वैकेंसी चल रही है वो तीन साल से पेंडिंग में है। तो आखिर इन बच्चों की क्या गलती थी? अगर उस टाइम पे ये अपेयरिंग भी दे देते तो काफ़ी बच्चों का भला हो जाता उस टाइम पे, क्योंकि जो भी बच्चे 110, 111 और 112 के बच्चे थे वो उस टाइम पे अपेयरिंग में ही थे, वो ट्रेनिंग कर रहे थे उस दौरान, और उस टाइम पे इन्होंने ऐसा कोई ऑप्शन नहीं दिया 2019 के अंदर। और उसके बाद तीन साल हो चुके हैं और तीन साल के अंदर कोई भी रेलवे की वैकेंसी नहीं आई है। तो अब ये बच्चे क्या करें? इन बच्चों के लिए मॉडिफिकेशन लिंक आना चाहिए और हंड्रेड परसेंट आना चाहिए। विनोद जी और गौरव जी ने इस अभियान को स्टार्ट किया है। अब इसके अंदर काफ़ी धीरे धीरे सारे यूट्यूबर जुड़ रहे हैं और इस अभियान को हम लोग सक्सेसफुल करके दिखाएंगे हंड्रेड परसेंट। आप सभी बस साथ दीजिएगा, जो भी स्टूडेंट हैं रेलवे से अप्रेंटिस किए हुए हैं हमारा साथ दीजिए, आपको हंड्रेड परसेंट सक्सेस हम दिला के रहेंगे। इस बार आपको मॉडिफिकेशन लिंक हंड्रेड परसेंट मिलेगा, ठीक है। दोस्तों जो ग्रुप डी की वैकेंसी थी उसके अंदर ई डब्ल्यू एस एक कोटा था और इस कोटे के अंदर काफ़ी लोगों ने अप्लाई किया था, बट इनके पास उस टाइम पे ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट ही नहीं था, क्योंकि ई डब्ल्यू एस जो था वो 2018 में ही इंट्रोड्यूस किया था, तो काफ़ी लोगों को पता ही नहीं था कि ई डब्ल्यू एस क्या है, ठीक है। इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन के बारे में काफ़ी लोगों को पता नहीं था, तो इनका सर्टिफिकेट उस टाइम पे बना ही नहीं था। तो इन लोगों ने दोबारा से डिमांड रखा और बोला कि हमें दोबारा से मॉडिफिकेशन लिंक दीजिए या फिर हमें ऐसा कुछ बताइए कि हम दोबारा से ई डब्ल्यू एस वाले कोटे में रिजर्व कर सके अपने आप को। इनकी जो डिमांड थी कि ई डब्ल्यू एस को दोबारा से हमें मौका दिया जाए, तो रेलवे ने इस डिमांड को मान लिया और इनको मौका भी दिया और बोला गया कि आप 19 के बाद का भी जो सर्टिफिकेट बनाएंगे ई डब्ल्यू एस वाला वो वैलिड होगा ग्रुप डी की वैकेंसी के अंदर। सोचिए जब 19 की वैकेंसी है और इनके अंदर ई डब्ल्यू एस वालों को दोबारा से मौका दिया जा सकता है, तो ग्रुप डी में जो एक्ट अप्रेंटिस हैं उनको मौका क्यों नहीं दिया जा सकता? क्वेश्चन मार्क है ना, आप सोचते रहिएगा, मैं आपको बस क्वेश्चन छोड़ के जा रहा हूँ, अपनी राय जरूर कमेंट में बताते रहिएगा मुझे। और ये जो इन्फॉर्मेशन आपको दे रहा हूँ इसी इन्फॉर्मेशन के बेसिस पे हम कोर्ट में अपील करेंगे, ठीक है, और ये केस जीतेंगे भी हंड्रेड परसेंट। बस आप सभी का सपोर्ट चाहिए। कितना फंड इकट्ठा करना है इसके रिगार्डिंग भी मैं बताने वाला हूँ आगे, वीडियो के साथ बने रहिए। अभी आपको मैं सिर्फ प्रूफ प्रूफ दिखा रहा हूँ क्यों मॉडिफिकेशन लिंक आना चाहिए। सेकंड प्रूफ दोस्तों, आखिर ग्रुप डी के अंदर मॉडिफिकेशन लिंक क्यों आना चाहिए। दोस्तों जो ग्रुप डी की वैकेंसी आई थी उस टाइम में जब फॉर्म फिलअप करवाए जा रहे थे तो काफ़ी लोगों का जो फॉर्म था वो रिजेक्ट हो गया था। काफ़ी लोगों ने जो फ़ोटो अपलोड की थी वो इनवैलिड फ़ोटो अपलोड की थी और उसके कारण इनका जो फॉर्म था वो रिजेक्ट हो गया था। इसके लिए काफ़ी लोगों ने मिलकर एक पिटीशन डाली थी इलाहाबाद हाई कोर्ट के अंदर और ये कोर्ट केस जीत गए और उनके जीतने के बाद रेलवे को झुकना पड़ा और रेलवे ने इनको मॉडिफिकेशन लिंक दोबारा से जारी किया गया और उसमें बोला कि अब दोबारा से आप अपनी फ़ोटो अपलोड कीजिए। आप ये देखेंगे जो लेटर है आपको इंटरनेट पे मिल जाएगा। ये पंद्रह बारह दो हज़ार इक्कीस को ये लेटर जारी हुआ था और इनको दोबारा से मॉडिफिकेशन लिंक जारी किया गया। किसके लिए? इनवैलिड फ़ोटोग्राफ के लिए दोबारा से फ़ोटो अपलोड करवाई गई। जब इनके लिए दोबारा से मौका दिया जा सकता है, क्योंकि हर बार जो नोटिफिकेशन आती है और उसमें साफ लिखा होता है कि जो फ़ोटो अपलोड करेंगे आप बिल्कुल सही अपलोड करेंगे। अगर फ़ोटो आपने गलत या इनवैलिड फ़ोटो अपलोड किया, गलत फॉर्मेट में अपलोड किया, तो जो फॉर्म है आपका रिजेक्ट हो जाएगा, उसमें कोई भी हमारी जिम्मेदारी नहीं होगी, ऐसा लिखा होता है, ठीक है। जब ये चीज़ लिखा होता है तो दोबारा से आप मॉडिफिकेशन लिंक जारी कर सकते हैं इन बच्चों के लिए, तो क्यों आरआरसी के जो रेलवे अप्रेंटिस स्टूडेंट होते उनके लिए दोबारा से मॉडिफिकेशन लिंक जारी क्यों नहीं किया जा सकता? ज़रूर किया जा सकता है, बट यहाँ पर यूनिटी चाहिए, सारे बच्चों को इकट्ठा होना पड़ेगा। जो बच्चे भी रेलवे से अप्रेंटिस किए हुए हैं उन सारे बच्चों को अब एकजुट होने की ज़रूरत है। अगर आपको मॉडिफिकेशन लिंक चाहिए, 2019 में आपको जॉब चाहिए, तो विनोद जी का साथ दीजिए और गौरव जी का साथ दीजिए, तभी जाकर मॉडिफिकेशन लिंक आपका ओपन होगा। जितने भी हम यूट्यूबर हैं सारे हम आपस में बात कर रहे हैं, जितना हो सकेगा हमसे हम आपके लिए लड़ेंगे और आपका साथ देंगे। और मॉडिफिकेशन की जो बात है हम लास्ट तक लड़ेंगे कि मॉडिफिकेशन लिंक आपका आए और हंड्रेड परसेंट आएगा भी, इसमें कोई ना आने की संभावना ही नहीं है, क्योंकि जब इनवैलिड फ़ोटो वालों का मॉडिफिकेशन लिंक आ सकता है, ई डब्ल्यू एस का आ सकता है, तो आपका क्यों नहीं आ सकता? वो आपका भी आएगा, हंड्रेड परसेंट आएगा। पर दोस्तों मॉडिफिकेशन लिंक लाने के लिए हमें कोर्ट में केस करना पड़ेगा और केस करने के लिए हमें फ़ंड की ज़रूरत है। तो ये फ़ंड आएगा कहाँ से? ये फ़ंड आएगा आपके थ्रू ही। आप लोग अगर साथ देंगे तो हमारा फ़ंड है जो इकट्ठा हो पाएगा, तो हम उससे क्या करेंगे, आपकी जो वकील की फ़ीस होगी हम वो पेमेंट कर पाएंगे वकील को, जिससे हमारा वो केस लड़ेंगे और हमें जीत दिलाएंगे। तो आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा, आपका जितना भी योगदान हो सके आप कीजिए, फ़ंड को राइज़ कीजिए, जितना हो सके फ़ंड इकट्ठा हो जाएगा और जितना जल्दी हो जाएगा हम उतना जल्दी आपका जो केस है वो आगे बढ़ा पाएंगे, क्योंकि बहुत ज़रूरत है। आप सभी के बिना ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि आप सभी को इकट्ठा होना पड़ेगा, अपनी यूनिटी दिखानी पड़ेगी। जो बच्चे भी रेलवे से अप्रेंटिस किए हुए हैं, आप सभी से मैं रिक्वेस्ट करूंगा जितना हो सके फंड को इकट्ठा कीजिए, तभी ये प्रोसेस जो है आगे बढ़ेगा मॉडिफिकेशन का। वाईफाई गूगल ज्ञान जी के ऑनर हैं विनोद कुमार जी, उनके चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और ऑनलाइन एंड ऑफलाइन ज्ञान जो गौरव जी का चैनल है उनका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उनके चैनल पे जाइए और उन्होंने स्टार्ट किया है फंडिंग राइज़ करने का, ठीक है। तो उन उनके चैनल पे जाके आप जितना हो सके अपना फंड राइज़ कीजिए, आपसे जितना भी बनता है उतना आप दीजिए, ठीक है। कोई ज़बरदस्ती नहीं है कि आप इतने से इतना ही दीजिए, जितना हो सके उतना दीजिए। एक एडवोकेट की अगर फ़ीस की बात करूँ तो अप्रॉक्स चार से पाँच लाख होती है, ये इससे ज़्यादा ही जाता है। मैं अप्रोक्स लेके बता रहा हूँ कि चार से पाँच लाख एक एडवोकेट की फ़ीस होती है। तो इस फ़ीस के लिए ही आपका जो फंड इकट्ठा किया जा रहा है और किसी चीज़ के लिए इकट्ठा नहीं किया जा रहा है। जो आप फंड देंगे वो डायरेक्ट जाएगा वो एडवोकेट की फ़ीस के लिए और फिर वो आपका केस लड़ेंगे। तो आप सभी से मैं रिक्वेस्ट करूँगा जितना आपसे बन पाए five hundred, thousand, two thousand जितना हो सके आप फंड डालिए, ठीक है। आपके फंड के बिना दोस्तों कुछ नहीं होगा। अगर आप मॉडिफिकेशन लिंक चाहते हैं ग्रुप डी के अंदर और रेलवे में जॉब करना चाहते हैं तो बहुत ही अच्छा इंनिशिएटिव स्टार्ट किया है विनोद जी ने। अगर आपने इनका साथ दिया तो आप हंड्रेड परसेंट केस जीत जाएंगे। हम सभी सपोर्ट में हैं विनोद जी के, और आप सभी से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि आप सभी भी सपोर्ट कीजिए जितना हो सके। बाकी आपने सारी डिटेल्स विनोद जी के चैनल पे भी देख लिया होगा, गौरव जी के चैनल पे भी देख लिया होगा। जितना हो सके उनके चैनल को रेफ़र करते रहिए, उनके चैनल पे और भी आपको डिटेल मिल जाएगी इसके रिगार्डिंग कि केस आगे कितना बड़ा है, ठीक है, और कब से केस होने वाला है, सब कुछ आपको उनके चैनल पे मिल जाएगा। तो उनके चैनल को विजिट करते रहिएगा। फंड में आपको पेमेंट कहाँ करना है सब कुछ आपको नीचे मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया हुआ है, वहाँ पे जाइए, जितना बन सके आपसे उसमें पेमेंट ज़रूर कीजिएगा। बाकी मॉडिफिकेशन लिंक से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन हमारे पास आएगी हम अपने चैनल पे देते रहेंगे। और अधिक जानकारी के लिए आप हमारे Telegram ग्रुप में भी ज्वाइन हो सकते हो। Telegram ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप जाके Telegram ग्रुप में भी ज्वाइन हो जाइए। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिए। मिलता हूँ दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।